योगी राज में बाहु बलियों की खैर नहीं है। पूर्वांचल में जहां मुखतार अंसारी की बेटे अबास अंसारी फरार हैं तो वहीं दूसरे एक और बाहु बली के फरार बेटे को पुलिस ने पकड़ लिया है। वो पुलिस के हत्ते चड़ गया है। वो बाहु बली की टीम ने पुने से गिरफतार कर लिया है उसे रवीवार कुदेर श्याम पुने के पोलिस स्टेशन हडपसर में गिरफतार किया गया और ये भी जानिये कि उसकी गिरफतारी से एक दिन पहले ही अपर पोलिस महारे देशक वारा नसी ने उस पर एक लाख रुपए का इनाम कोशित किया था विश्णो मिश्रा दो साल से फरार चल रहा था दरसल धोखा धड़ी कर रिश्यदार की संपत्ती हडपने और युवति से दुश्कर्म करने का मामला विजे मिश्रा उसके कारोबारी बेटे पर दर्ज है अगस्त 2020 में पुलिस ने विजे मिश्रा को विधा रहते मद्यप्रदेश के मालवा से गिरफतार कर जेल भेज दिया था और उसी समय से उनका बेटा विश्णू फरार चल रहा था विश्णू की गिरफतारी के लिए पोलिस जगे-जगे खाक चानती रहे और जब काम्याबी नहीं मिली तो पहले 25,000 का इनाम घोशित किया ग चुकी है अब ये भी जान लीजे कि एक वक्त ऐसा था जब विशे मिश्रा की पूर्वान्चल के इलाके में तूती बोलती थी विशे मिश्रा ज्यान पुर्विधान सभा से लगातार चार बार विधायक रहे तीन बार समाजवादी पार्टी से और 2017 में निशाद पार्ट बनने से वो चूक गये थे उनकी पतनी रामलाली मिश्रा मिर्जापुर सोनभद्र से मलसी रही है वैसे ये भी जानेजे कि कैसे विश्नु मिश्रा ने गिरफतारी से बचने के तमाम हथकंडे भी अपनाए थे उसकी दरफ सिलाहबाद हाई कोट में अग्रिम जमान तो इस खबर पर आपकी क्या राय है पूर्वांचल में बाहु बलियों का किस तरह से ढाया जा रहा है किस तरह से अपर शेकंजा गस्ता जा रहा है इस पर अपनी राय कॉमिंट वॉक्स में जरूर रखें तमाम खबरों के लिए यूपितक देखती जाए तफसील्स इन ख हुआ हुआ है